जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Topper's Academy में स्वागत है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश lekhpal की नई भर्ती होने वाली है, जिसमें कुल पचासी सौ से अधिक पद रहने वाले हैं। और ये फॉर्म कब तक आप लोगों का आ जाएगा, कब तक आप लोगों का एग्ज़ाम होगा, पूरी डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो शुरू करने से पहले चैनल पे नए होइएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों तक वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों ये आप देख रहे होंगे कि लखनऊ से आप लोगों की ये कटिंग आप लोगों की वायरल है। राजस्व परिषद के lekhpal के पचासी सौ से अधिक पचासी सौ रिक्त पदों के लिए मंडलायुक्तों से मांगा भर्ती का जो आप लोगों का प्रस्ताव, इस पर डिटेल से बात करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि राजस्व परिषद के राजस्व परिषद ने lekhpal के रिक्त पदों के लिए सभी 18 मंडलायुक्तों के अधियाचना मांगा है। करीब पचासी सौ से ज़्यादा पदों पर भर्ती होनी है। राजस्व परिषद 31 अक्टूबर तक उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को ब्यौरा भेजने की तैयारी कर रहा है ताकि भर्ती प्रक्रिया शीघ्र पूरी हो सके। प्रदेश सरकार ने lekhpal के खाली पदों को शीघ्र भरने के निर्देश दिए हैं। पूर्व में सैंतालीस सौ पदों का अधियाचन आयोग को भेजा गया था, लेकिन उसने दिव्यांग कोट के कोटे के पदों को चिन्हीकरण करके नए सिरे से अधियाचन भेजने को कहा। अब दिव्यांग कोटे के पदों को भी चिन्हित करने का काम हो रहा है। वर्ष 2023-24, 24-25, 24-25 के अंतर्गत लेखपालों को पदोन्नति देने की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। करीब 1500 लेखपालों को पदोन्नति देकर कानूनगो बनाया जाना है। कुल रिक्तियों में पदोन्नति से खाली हुए पदों को भी गणना होगी। इन दो वर्षों में सेवानिवृत्त, मृत्यु या अन्य कारणों से खाली पदों का भी डाटा एकत्र करवाया जा रहा है। अगले चयन वर्ष जुलाई 2025 से जून 2026 में रिक्त होने वाले पदों को रिक्तियों में शामिल किया जाएगा। इनकी कुल संख्या पचासी सौ से नौ हज़ार के बीच रहने की संभावना है। लेखपालों के नियुक्त पदाधिकारियों मंडलायुक्त होते हैं। विभागाध्यक्ष के तौर पर कमिश्नर ही अपने मंडल के रिक्त पदों का अधियाचना भेजने के लिए अधिकृत हैं। इसलिए राजस्व परिषद ने उनके रिक्त कुल पदों की गणना करते हुए शीघ्र अधियाचना भेजने के लिए कहा है। राजस्व परिषद सभी मंडलों से आए अधियाचनाओं को इकट्ठा करके यूपी एसएससी को भेजेगा। राजस्व परिषद के सूत्रों के मुताबिक अगले सप्ताह लेखपालों की पदोन्नति आदेश जारी कर दिए जाएंगे। उसके बाद सभी मंडलों से आए अधियाचना भर्ती की प्रक्रिया पूरी करने के लिए आयोग को भेज भेजने की योजना है। तो दोस्तों 21 अक्टूबर तक पूरा ब्यौरा मांगा गया है और इस भर्ती को दोस्तों बहुत ही जल्द से जल्द कंप्लीट करना है और इस भर्ती को में जो है पेट जो है मांगा गया है कि नहीं हो। अब देखना होगा कि पेट को सम्मिलित किया जाता है या नहीं किया जाता है। और ऊपर से ट्रिपल सी भी आप लोगों का मांगा गया है। तो क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार के तरफ से कब इस वैकेंसी के लिए फॉर्म आएंगे ये देखना होगा। बाकी एक आप लोगों के लिए अपडेट है कि अगर आप इसकी तैयारी करना चाहते हैं तो पहले से ही जुट जाइए। जैसे कि वैकेंसी आती है तो सभी जानते हैं कि बहुत ही जल्द इसका एग्ज़ाम कराया जाता है। जैसे उत्तर प्रदेश में यूपी पुलिस की वैकेंसी आई थी, बहुत ही कम समय मिल पाया था, तो आप भी बिना समय गंवाए तैयारी शुरू कर दीजिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए होगा तो सब्सक्राइब करिएगा। नमस्कार।